Hi everyone, this is Shweta from Affinity Education and now I'm standing front of Crimea Federal University in Russia. So uh, ये यूनिवर्सिटी काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है। काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पे इंडियन स्टूडेंट हैं जो स्टडी कर रहे हैं यहाँ पे। This university founded in the year of nineteen eighteen and like thirty five thousand से भी ज़्यादा स्टूडेंट हैं यहाँ पे जो स्टडी कर रहे हैं। और इसका एम सी आई जो रेट है वो भी काफ़ी अच्छा है। हमारे लाइक जो यहाँ से पढ़ने के बाद बच्चे एग्ज़ाम देते हैं एम सी आई का, तो उसका पासिंग रेट भी काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है ये। रशिया में सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी है ये। आप काफ़ी बड़ी यूनिवर्सिटी आप देख सकते हैं। अभी हम पूरी यूनिवर्सिटी घूमेंगे, लाइक कहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं इसकी। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स के लिए इंफॉर्मेशन बोर्ड बनाया गया हुआ है कि स्टूडेंट को किसी भी टाइप की इन्फॉर्मेशन देनी हो तो यहाँ पे लगा देते हैं। और ये काफ़ी अच्छा मतलब वॉकिंग के लिए एरिया दिया गया है स्टूडेंट के लिए। वहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्डिंग्स दी गई है जहाँ पे बायोलॉजी केमिस्ट्री की क्लासेस लगती है स्टूडेंट की। यहाँ पे तीनों बिल्डिंग्स में स्टूडेंट की क्लासेस लगती है। पे आप देख सकते हैं यूनिवर्सिटी के सेंटर में एक चर्च बनाया गया है स्टूडेंट्स के लिए, मतलब ऑलमोस्ट सभी के लिए चर्च है। अगर किसी को चर्च में जाना है तो वो जा सकते हैं इजीली। साइड में आप सामने देख सकते हैं कैंटीन दी गई है स्टूडेंट्स के लिए, जो लाइक यूनिवर्सिटी के सामने ही कैंटीन है। और उस साइड आप देख सकते हैं डीन ऑफिस दिया गया है, वो डीन ऑफिस है।
ये एक महीने बाद अगर आते हैं ना, ये पूरा ग्रीनरी रहता है।
उधर उस साइड अभी हम लोग चल के देखते हैं कि उस साइड क्या बना हुआ है। अभी हमने उधर से डीन ऑफिस देखा था, आप यहाँ से देख सकते हैं इधर डीन ऑफिस ऑफिस है यहाँ पर। और इस साइड आप देखेंगे राइट हैंड साइड पे क्लासरूम्स हैं जहाँ पे स्टूडेंट अपनी स्टडी करते हैं, उनकी क्लासेस लगती है। सामने आप देख सकते हैं वो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है, लाइक स्पोर्ट्स वगैरह स्टूडेंट के लिए होते हैं। उधर कल्चरल एरिया है, लाइक जो भी फंक्शंस वगैरह होते हैं वो उस साइड ही होते हैं। ये पूरा एरिया यूनिवर्सिटी का है। वहाँ पे आप देख सकते हैं हॉस्टल नंबर टू और थ्री वहाँ पर है। अभी हम फोर और फाइव और वन हम घूम के आ चुके हैं। टू और थ्री हॉस्टल वहाँ पर है और हॉस्पिटल्स भी हैं जो कुछ वॉकिंग डिस्टेंस पर है। टोटल पांच हॉस्पिटल हैं और पांच हॉस्टल्स हैं यहाँ पर। कुछ हॉस्पिटल हैं जो आपके वॉकिंग डिस्टेंस पर है और कुछ टेन मिनट्स की दूरी के डिस्टेंस पर है।